क्या आपको पता है कि तारे एक खगोलीय पिंड है जो लगातार प्रकाश में ऊष्मा उत्सर्जित करते रहते हैं? तारे का रंग तीन प्रकार का होता है, लाल, सफेद और नीला। तारे का रंग पृष्ठ ताप द्वारा निर्धारित होता है। आपको पता होगा कि तारों में 70 परसेंट हाइड्रोजन, अट्ठाईस परसेंट हीलियम, पाँच परसेंट कार्बन नाइट्रोजन एवं नियॉन और 0.5 प्रतिशत में लौह एवं अन्य तत्व पाए
जाते हैं। तारे का जीवन चक्र मंदाकिनी में उपस्थित हाइड्रोजन हीलियम गैसों के घने बादलों के रूप में एकत्रित होने के साथ आरंभ होता है। तारे वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं, जो सूर्य की रोशनी से चमकती है। पृथ्वी के रात का आकाश का सबसे बड़ा चमकीला तारा सीरियस ए डॉग स्टार है। इसे कभी-कभी दिन में भी देखा जा सकता है। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा प्रोकिज्मा सेंटोरी है। पृथ्वी से इसकी दूरी चार बाईस प्रकाश वर्ष है। सभी तारे ध्रुव तारा को छोड़कर रात्रि में आकाश में पूरब से पश्चिम की ओर चलते हैं, क्योंकि पृथ्वी स्वयं अपने दूरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है। आकाश में तारों की आभासी गति पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने के कारण होती है और ध्रुव तारा उत्तरी
ध्रुव के ठीक ऊपर स्थित प्रतीत होता है और ये समय के साथ अपनी स्थिति नहीं बदलता। ध्रुव तारा उर्सा माइनर लिटिल तारा समूह का सदस्य होता है। तारे का जीवन चक्र आकाशगंगा में हाइड्रोजन तथा हीलियम गैसों के संघनन से प्रारंभ होता है, जो बाद में घने बादलों का रूप धारण कर लेते हैं। तारे अपनी जीवन के अंतिम चरण में पहले भाग में तारा
लाल रक्तदान प्रवस्था में प्रवेश करता है। इसके बाद उसका भविष्य उसके प्रारंभिक द्रव्यमान पर निर्भर करता है। हमारी आकाशगंगा में हर अठारहवें दिन में एक नया तारा बनता है, जो अपने जीवन की शुरुआत एक धूल बादल के रूप में करता है। सूर्य भी एक तारा है जो सबसे नजदीक का तारा है, लेकिन यह भी चौदह पॉइंट नाइन सिक्स करोड़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सबसे ब्रह्मांड ब्रह्मांड का सबसे छोटा तारा E B L M J O five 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 A B है। यह 600 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। यदि तारे का प्रारंभिक द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से अधिक होता है तो उससे बना रक्त दानव तारा आदिनव तारे के रूप में भी विस्फोट करता है। आकाश में पुच्छल तारे भी होते हैं। इनकी पूंछ अनोमिया, मीथेन और बर्फ के कणों से बनी होती है। इसकी पूंछ हमेशा सूर्य से
दूर होती है। आकाशगंगा में करीब 400 अरब तारे होते हैं। हमारे ब्रह्मांड में ऐसी 500 आकाशगंगा है, इसलिए तारों को गिनना असंभव है। तारे कभी भी जगमगाते नहीं हैं, लेकिन पृथ्वी की गति के कारण ये हमें जगमगाते हुए दिखाई देते हैं।
जितना बड़ा तारा होता है, उसकी उम्र उतनी ही कम होती है।
क्या आपको पता है कि तारे एक खगोलीय पिंड है जो लगातार प्रकाश में ऊष्मा उत्सर्जित करते रहते हैं? तारे का रंग तीन प्रकार का होता है, लाल, सफेद और नीला। तारे का रंग पृष्ठ ताप द्वारा निर्धारित होता है। आपको पता होगा कि तारों में 70 परसेंट हाइड्रोजन, अट्ठाईस परसेंट हीलियम पॉइंट पांच परसेंट कार्बन नाइट्रोजन एवं नियॉन और 0.5 प्रतिशत में लौह एवं अन्य तत्व पाए।
जाते हैं तारे का जीवन चक्र मंदाकिनी में उपस्थित हाइड्रोजन हीलियम गैसों के घने बादलों के रूप में एकत्रित होने के साथ आरंभ होता है। तारे वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं, जो सूर्य की रोशनी से चमकती है। पृथ्वी के रात का आकाश का सबसे बड़ा चमकीला तारा सीरियस ए डॉग स्टार है। इसे कभी-कभी दिन में भी देखा जा सकता है। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा प्रोकिज्मा सेंटोरी है। पृथ्वी से इसकी दूरी चार बाईस प्रकाश वर्ष है। सभी तारे ध्रुव तारा को छोड़कर रात्रि में आकाश में पूरब से पश्चिम की ओर चलते हैं, क्योंकि पृथ्वी स्वयं अपने दूरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है। आकाश में तारों की आभासी गति पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने के कारण होती है और ध्रुव तारा उत्तरी
ध्रुव के ठीक ऊपर स्थित प्रतीत होता है और ये समय के साथ अपनी स्थिति नहीं बदलता। ध्रुव तारा उर्सा माइनर लिटिल तारा समूह का सदस्य होता है। तारे का जीवन चक्र आकाशगंगा में हाइड्रोजन तथा हीलियम गैसों के संघनन से प्रारंभ होता है, जो बाद में घने बादलों का रूप धारण कर लेते हैं। तारे अपनी जीवन के अंतिम चरण में पहले भाग में तारा
लाल रक्तदान प्रवस्था में प्रवेश करता है। इसके बाद उसका भविष्य उसके प्रारंभिक द्रव्यमान पर निर्भर करता है। हमारी आकाशगंगा में हर अठारहवें दिन में एक नया तारा बनता है, जो अपने जीवन की शुरुआत एक धूल बादल के रूप में करता है। सूर्य भी एक तारा है, जो सबसे नजदीक का तारा है, लेकिन यह भी चौदह पॉइंट नाइन्टी सिक्स करोड़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सबसे ब्रह्मांड ब्रह्मांड का सबसे छोटा तारा E B L M J O five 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 A B है। यह 600 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। यदि तारे का प्रारंभिक द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से अधिक होता है तो उससे बना रक्त दानव तारा आदिनव तारे के रूप में भी विस्फोट करता है। आकाश में पुच्छल तारे भी होते हैं। इनकी पूंछ अनोमिया, मीथेन और बर्फ के कणों से बनी होती है। इसकी पूंछ हमेशा सूर्य से
दूर होती है। आकाशगंगा में करीब 400 अरब तारे होते हैं। हमारे ब्रह्मांड में ऐसी 500 आकाशगंगा है, इसलिए तारों को गिनना असंभव है। तारे कभी भी जगमगाते नहीं हैं, लेकिन पृथ्वी की गति के कारण ये हमें जगमगाते हुए दिखाई देते हैं। जितना बड़ा तारा होता है, उसकी उम्र उतनी ही कम होती है।